देखिए आज की ताजा खबर जी हां हम बात कर रहे हैं सलमान और शारुख खान कि बता दे सलमान और शारुख हमेशा या तो सीरियस यहाफ रूम्olitक फिल्मों में साथ नदजर आए हैं लेकिन आज तक यह दोनों किसी कामेडी फिल्म में एक साथ नहीं नदर आएं इसलिए इन दोनों की chemistry को देखते हुए अली इनके साथ एक comedy film बनाना चाहते हैं बता दे हाल ही में फिल्म Tube Light में शारुक Khan नजर आये थे और खबरों की माने तो शारुक की आने वाली film zero में सलमान नजर आ सकते हैं वेल अलिया पास सफर की दोनों खांज को एक साथ कॉमिटी फिल्म में कास्ट करने की ख्वाइश पूरी होगी या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा आपकी इस बारे में क्या राय है हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताएं बॉलिवर्ट से जोड़ी ऐसे ही मसालेदार खबरों के लिए देखते रहिए बॉलिवर्ट स्पाई मेरे यानी मंदिरा टेगोर के साथ कि आपके बर्डे के दिन आपके बापा ने क्रिश्पोर का एलान किया है और डेट भी बताने के लिए बहुत ताइम है अब ही तो स्क्रिप्ट पर काम अब तक चल रहा है बहुत कुछ लॉक हो चुका है लेकिन अब तो शुरुआत है बहुत ही मतलब लगना वाला है टाइम मैं अब कुछ नहीं पदा सकता है टाइगर जिन्दा है के बाद अब सल्मान खान की अगली फिल्म रेस थ्री पर हर कोई नजर टकाएं बैठे है ऐसे में रेस थ्री से जड़ी एक दिल्चास्प खबर आई सामने वैसे तो डिरेक्टर रेमो डुसूसा की निर्देशन में बन रही ये अक्शन एंटर्टेनर किसी ना किसी वज़े से सुर्कियां बटोरती रहती है और अब रेस थ्री के सुर्कियों में आने का कारण बनी यूलिया वंतूर्ट दरसल सल्मान खान की रियूमर्ड लेडी लव यूलिया वंतूर ने रेस थ्री के लिए गाया है एक गाना जी हाँ इस से पहले जग घूमिया के रिप्राइस्ट वर्जिन और हिमेश रेशमया के साथ आलबम में यूलिया की आवाज और मौसी की तो हम सुन ही चुके हैं और अब खुद सल्मान के फिल्म में भी होगा यूलिया मैधम का गाना वैसे अगर रेश 3 की बात की जाए तो रेश के इस दीसरे इंस्टॉल्मेंट में सल्मान खान समेथ जैकलीन फर्नांडस, बॉमी देवल, साकिप सलीम और डेजी शाम मुख्य किरदारों में दखाई देंगे तो दोस्तों आपकी इस बारे में क्या राय है? हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताएं बॉलिवर्ट से जोड़ी ऐसे ही मसालेदार खबरों के लिए देखते रहें बॉलिवर्ट स्पाई जब से टाइगर जुन्द है ने बॉक्स आफिस पर दस्तक दिया तब ही से टाइगर का तीसरे इंस्टाल्मेंट सलमान खान के फैंस की दिली ख्वाईश बन चुकी है और अब सलमान ने भी टाइगर के दीसरे इंस्टाल्मेंट का किया ऐलान जी हाँ एक लीडिंग एंटर्टेन्मेंट पोटल के साथ इंटर्व्यू के दरान सल्मान ने किया ये धमाकेदार अनौनस्मेंट इस दिन टाइगर सीरीज के तीसरे फिल्म की बाद छेड़े जाने पर सल्मान ने बताया टाइगर सीरीज की अगली फिल्म जल्द ही होगी इसमें पांच साल का वक्त नहीं लगाया जाएगा अगर आपको पता नहों तो बता दे एक था टाइगर के पांच सालों के बाद टाइगर जिन्दा है ने बॉक्स आफिस पर दस्तक दिया था सल्मान खान की हाल या रिलीज टाइगर जिन्दा है हर रोज बॉक्स आफिस पर कमाई के नए रेकॉर्द्स कायम कर रही है इसके अलावा सल्मान रेज 3 और भारत की तयारी में भी जुटे हुए है रेज 3 की शूटिंग खत्म होते ही सल्मान भारत की शूटिंग में व्यास्त हो जाएंगे वैसे तो सल्मान की हर फिल्म में उनका शॉटलिस अफतार देखने को मिलता है लेकिन मिली जैनकारी के मुताबिक फिल्म भारत में सलमान का ये शॉटलिस अफतार नहीं होगा एक हालिया इंटर्व्यू के दरान डिरेक्टर अली अबास जफर से भारत पर सवाल किये जाने पर उनका कहना था हर फिल्म में सल्मान का शॉटलिस लुग देखने को मिलता है लेकिन फिल्म भारत में वो शॉटलिस लुग नहीं देखेगा ताइगर जिन्दा है और सुल्तान के मुकाबले भारत काफी अलग फिल्म होगी अब ये खबर सुन सलमान के फैन्स शायद थोड़ा निराश हो जाएं मैं हूं मेगा हमें अपनी राय बताएं और कॉमेंट करें और भी मसालेदार और टेली अपडेट्स के लिए जड़े रहें बॉलिवुद स्पाई के साथ